एक तो पहली चीज़, किसी अफवाह पे ध्यान न दें और अगर कोई ऐसी आशंका किसी को अपने क्षेत्र में लगती है तो उसकी सूचना पुलिस को दे दे। मुझे लगता है ये सूचना एक अफवाह के रूप में ही किसी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंची है। जनता से भी हमारी ये अपील है कि अगर उनको ऐसी कोई संभावना या आशंका लगती भी है तो 112 नंबर उनके पास अवेलेबल है, उसको डायल करें।
50 लाख से भी अधिक आबादी वाले राजधानी से सटे सीतापुर जनपद में पिछले काफी दिनों से बच्चा चोर गिरोह और किडनी चोर गिरोह आने की अफवाहों को लेकर रतजगा ही नहीं हो रहा, बल्कि चोर गिरोह की आशंका में भीड़ अपने हाथ में कानून लेकर मानसिक विक्षिप्त और बाबा तक की पिटाई कर दे रही है। पिछले दिनों महोली, लहरपुर, कमलापुर और रेउसा थाना इलाकों में ऐसे मामले सामने आए हैं, लेकिन अब ऐसा करने वालों की खैर नहीं है, क्योंकि बच्चा चोरी और किडनी निकालने की कोई भी घटना न होने के बावजूद महज आशंका पर जो लोग कानून को हाथ में ले रहे हैं, उनके लिए पुलिस का एक्शन प्लान तैयार हो गया है। पुलिस अधीक्षक Ghule Sushil Chandrabhan ने eye india से खास बातचीत करते हुए सीतापुर की आवाम से अपील की है कि अफवाह पर ध्यान न दें, कानून को अपने हाथ में ना ले और कोई भी अफवाह फैलाता है तो उसकी सूचना पुलिस को दे और पुलिस के अधिकारी ग्रामीणों को जागरूक करें। आइए आप भी सुने पुलिस कप्तान Ghule Sushil Chandrabhan की सीतापुर वासियों से अफवाह को लेकर क्या है अपील, अधीनस्थों को क्या दिए हैं निर्देश। अफवाहों में रतजगा करने वाली सीतापुर की आवाम के लिए पुलिस कप्तान Ghule Sushil Chandrabhan का पैगाम।
कोई अगर ऐसी अफवाह फैलाता है तो उसको तत्काल पुलिस को इन्फॉर्म करे, ना कि उस पर कोई अपना एक्शन ले ले। जनता से भी हमारी ये अपील है कि अगर उनको ऐसी कोई संभावना या आशंका लगती भी है तो 112 नंबर उनके पास अवेलेबल है, उसको डायल करें, अपने लोकल थाने को इन्फॉर्म करें।
बच्चा चोर या किडनी चोर गिरोह आने की आशंका में कानून को ना ले अपने हाथ, पुलिस अधीक्षक ने अधीनस्थों को दिए निर्देश।
सभी लोग जो है इस पे ध्यान ज़रूर दे दें कि कोई एक दूसरे का सुन के उसको अफवाह के रूप में आगे ना बढ़ाए और दूसरा चीज़ उसमें कानून किसी को भी अपने हाथ में नहीं लेना चाहिए।
ग्रामीणों को करे जागरूक, कोई भी ना फैलाए अफवाह। अगर कोई ऐसी अफवाह फैलाता है पुलिस को दे सूचना। जनता से पुलिस कप्तान की अपील।
तो हमने अपने अधीनस्थों को भी ये निर्देश दिए हैं कि वो एक तो लोगों में अवेयरनेस फैला ले, जितने भी गांव के लोग हैं उनके गांव में जो S10 के हमारे ग्रुप्स बने हुए हैं उनके माध्यम से लोगों को ये बात पहुंचा दे कि ऐसा कोई भी चीज़ नहीं है और कोई अगर ऐसी अफवाह फैलाता है तो उसको तत्काल पुलिस को इन्फॉर्म करे, ना कि उस पर कोई अपना एक्शन ले ले।
बच्चा चोरी और किडनी चोरी होने जैसी अभी तक नहीं हुई कोई घटना।
कोई भी ऐसी घटना नहीं है सामने, पिछले 3-4 महीने तक भी कोई ऐसी घटना सामने नहीं हुई जहाँ पे कि किसी बच्चे का या किडनी चोर के संबंध में कोई सूचना आई हो।
अफवाहों पर ना दे ध्यान और ना उसे आगे बढ़ाएं, युवाओं के लिए दिया खास जोर।
तो सबसे ये अपील है कि अगर एक तो पहली चीज़ किसी अफवाह पे ध्यान न दें और अगर कोई ऐसी आशंका किसी को अपने क्षेत्र में लगती है तो उसकी सूचना पुलिस को दे दे, ना कि स्वयं कानून हाथ में ले ले, क्योंकि कानून हाथ में लेने के बाद में कार्रवाई उनके खिलाफ भी हो सकती है।
जो लोग ऐसी अफवाह फैलाएं, पुलिस को जानकारी जरूर दें।
सभी लोग जो है इस पे ध्यान ज़रूर दे दें कि कोई एक दूसरे का सुन के उसको अफवाह के रूप में आगे ना बढ़ाए और दूसरा चीज़ उसमें कानून किसी को भी अपने हाथ में नहीं लेना चाहिए।
चोर गिरोह की आशंका में कानून अपने हाथ में लेने वाले के खिलाफ sitapur पुलिस ने कार्रवाई की शुरुआत भी कर दी। रविवार को थाना रेउसा इलाके के करसा में बाबा की पिटाई के मामले में दर्ज हुए मुकदमे के बाद 4 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। अभियुक्तों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस टीम का भी गठन किया गया है। आने वाले दिनों में sitapur की पुलिस अफवाहों को लेकर आम जन को जागरूक करते हुए नजर आएगी। साथ ही जो लोग कानून को अपने हाथ में लेकर यानी आशंका व अफवाह पर किसी की भी पिटाई करेंगे, उनके खिलाफ भी एक्शन लेगी।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye India.